हलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक टू मैं चैनल निश्रया, आज हम बनाएंगे एगलेस चॉकलेट चिप कुकीज बिना ओवन के, हमने लास्ट वीडियो में बहुत सारे तरह के चॉकलेट चिप कुकीज बनाई थी, लेकिन उसे हमने बेक किया था ओवन में, यहाँ पर हम सेम डो और विसल को रिमूव कर दिया है, कुकर में हम डालेंगे एक कप नमक, नमक आप पुराना भी कामे ले सकते हैं, यानि इस नमक को बार बार हम यूज कर सकते हैं, कढाई में भी हमने एक कप नमक डाल दिया है, नमक को नीचे अच्छे से बॉटम में फैना लेंगे, कढाई के वीडियो में आपने देखा था हमने टयार किये थे डिफेरेंट पाइपस के तो इस में से हमने नग दो को ठाकर कर रखा था था लिंक में रैप कर फिरिज में रख धिया था 24 आर्ज के लिए हम वही दोड़ा से काम में लेंगे आज तो उस डो की रेसिपी देखने के बोल्स को रग दिया है अगर आप इसको ऊपर से कुछ लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं हमने चॉकले चिप यूज़ किया है और एक बेकिंग ट्रेय में पॉर्च्वन पेपर लगाया इस बेकिंग ट्रेय में भी हमने कुछ बाल्स बना करके रग दिया है प्रेशर ऊब अब कढ़ाई में हम बेक करेंगे तो हमने बेकिंग ट्रेय रग दी है इसे भी हमने लिट से कवर किया और इसको मीडियम टू लो फ्रेम पर बेक करेंगे 10-20 मिनट्स के लिए एग्लेस चॉकलेचे कुकीज बिना ओवन के बनकर के तयार है तेस पे बिल्कुल वैसी है जैसे बेक कुकीज होती है और यहां पर हमने जो डो यूज किया वो हमने एक दिन पहले बना करके रखा था कुकी डो को बना करके 15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते है किसी भी एर टाइट कंटेनर में या प्लास्टिक क्लिंग में ड्रैप करके रखें जब भी आपको उसको निकाले और फ्रेश बेक करें तो आप में देखा हमने एगलेस चॉकलेट चिप कुकीज बनाई बहुत सारे तरीके से डिफरेंट वेरीशन के साथ में और इसे कैसी भी खाया जा सकते है गरम या ठंडा तो इन कुकीज को आप बनाएं और अपने एक्स्पीरिंस मेर चैनल पर जरूर शेयर करें वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें चैनल को सब्स्प्राइब करें और इसे अपने फ्रेंज एंड फामिली में शेयर करें थैंक्स वाचिंग